नमस्कार मैं हूँ अंकूर और आप देख रहे हैं सत्तिहिंदी.com आईए एक नदर डाल लेते हैं अब तक की सुरुख्यों पर CBI के पूर्व अत्रिक्त निदेशक और रेटाइड IPS अधिकारी M. नागेशोर राव ने स्वामी अगनिवेश के निधन पर एक विवादित ट्वीट किया है जिसके बाद लोग उनकी जमकर आलोचना कर रहे हैं पूर्व IPS अधिकारी ने लिखा है कि स्वामी अगनिवेश से अच्छा चुटकारा मिला तुम भगवा वफ्तरों में एक हिंदू विरोधी थे तुमने हिंदुत्त को बहुत नुकसान पहुचाया मुझे शर्म आती है कि तुम एक तेलगू ब्रहमन पैदा हुए थे मुंबई में नौसेना के पूर्व अधिकारी की पिटाई के आरोप में ग्रेफतार शिप्षेना नेता और पांच अन्य लोगों को पुलिस थाने से जमानत मिल गई है आरोप है कि एक पूर्व नेवी अफसर पर शिप्षेना के कारगरताओं ने इसलिए दाबा बोल दिया क्योंकि उन्होंने महराष्ट के मुख्यमंत्री और शिप्षेना के सुप्रीमों दप्ठाकरे के एक काटून को फॉरबड किया था पिटाई की घटना CCTV में कैद हो गई थी और सोशल मीडिया पर जम कर शेयर भी की जा रही है दस दिन पहले अरुनाचल प्रदेश गायब हुए पांच भारतिये नागरकों को चीन ने आज वापा सौप दिया है भारतिये सेना ने इस बात की पुष्ठी कर दी है इसके साथ ही कहा गया है कि अब इन लोगों को प्रोटोकॉल के तहट अगले 14 धिनों तक वारंटीन में रहना होगा जिसके बाद इनको परिवार को सौप दिया जाएगा केंदर की मोधी सरकार द्वारा लाए जा रहा है तीन क्रिशी अध्यादेशों को लेकर भारत के क्रिशी प्रधान राज्य हरियाना और पंजाब के किसानों में जबरदस घुस्ता है और 10 सितंबर को प्रधाशन कर रहे किसानों पर पुलिस द्वारा की गई लाटी चार से किसान और बढ़क गए हैं उनका कहना है कि अगर उनकी मांग नहीं मानी गई तो वे आंदोलन को और तेज करेंगे बतादे इन अध्यादेशों के पक्ष में केंदर सरकार का तर्क है कि इन अध्यादेशों के तहट किसानों को अपना सामान मंडी में बेचने की जरूरत नहीं होगी वे सीधे अपनी पसंद से अपना सामान किसी को भी बेच सकते हैं और निजी शेत्र में किसी भी व्यापर या कम्पनी से सीधे करार कर फसल का मूले निश्चित कर सकते हैं। तो वहीं किसानों का कहना है कि केंदर सरकार मौजूदा मंडी विवस्ता का खात्मा कर रही है और लौकडाउन के चलते समूचे क्रिशी शेत्र को कॉर्परेट घरानों के हवाले करना चाहती है। कॉंग्रेस के पूरबर द्यक्ष राहूल गांदी ने करोना वायरस से निपटनी की तैयारी को लेकर एक बार फिर मोधी सरकार पर बड़ा हमला बोला है। रहूल गांदी ने कहा कि कोविट के खिलाफ मोधी सरकार की सून यूजित लड़ाई ने भारत को रसातल में पहुँचा दिया है। नितिश कुमार से भेट की। सीम हाउस में ये बैठक करीब एक घंटे तक चली जिसमें भाजपा प्रबारी भूपेंदर यादब और डिप्टी सीम सुशील कुमार मोधी मौधी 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 रहे। इस बैठक में गठबंदन और सीट वटवार को लेकर दोनों के बीच चर्चा हुई। आरत में करोना संक्र में तो कहां करा 46,63,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संख्या भी 77,000 के पार हो चुकी है। फिलाल एक्टिव मामले 9,62,000 से जाद हैं। जौन्स आपकिन्स उनिवर्सिटी के मुताबिक दुनिया में करोना संक्र में तो कहां करा 2,85,000,000 से जाद हो चुका है और मिर्थकों की संख्या भी 9,16,000 से जाद है। वहीं ब्राजील में 42,82,000 संक्रमन के मामले आच चुके हैं और 1,29,000 से जादे की लोगों की मौत भी हो चुकी है। अब तक की खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रही है सत्थिंदी.com के साथ।